स्वागत आप सभी का, ये नवभारत टाइम्स ऑनलाइन का न्यूज रूम है। मैं संदीप हूं, मेरे साथ है मेरे सहयोगी सत्यकाम। Madhya Pradesh का सियासी संकट जो है वो लगातार दिलचस्प होता जा रहा है। एक तरफ राज्यपाल ने कहा था कि आज सरकार को फ्लोर टेस्ट विधानसभा में कराना होगा, दूसरी तरफ मामला आज सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में क्या कुछ हुआ या क्या कुछ होता उस पर ही निर्भर करता कि ये, ये जो सियासी संकट है ये आगे किस दिशा में बढ़ेगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने आज इस मामले पर क्या कहा ये बताने के लिए सत्यकाम हमारे साथ है। सत्यकाम, बहुत ही दिलचस्प ये लगातार ये सियासी संकट होता जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट में आज क्या हुआ?
संदीप, कर्नाटक की तर्ज पर यह मामला हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट में शिवराज सिंह चौहान जो Madhya Pradesh के पूर्व सीएम हैं और बीजेपी विधायकों की तरफ से एक याचिका दाखिल की गई थी कि कमलनाथ सरकार को सुप्रीम कोर्ट जल्द से जल्द फ्लोर टेस्ट का आदेश दे।
जी। जी।
तो कमलनाथ की तरफ से मुकुल रोहतगी वकील थे, उन्होंने इस मामले की सुनवाई के लिए लिस्टिंग कराई थी सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में मामले की जब सुनवाई शुरू हुई तो सुप्रीम कोर्ट में शिवराज सिंह के वकील ने दलील दी कि भाई कमलनाथ सरकार वहां अल्पमत में है और सुप्रीम कोर्ट आदेश दे कि वहां पे फ्लोर टेस्ट हो, क्योंकि ये सरकार के पास बहुमत नहीं है।
जी। हम्म।
लेकिन पूरी सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने फिर प्रतिवादी पक्ष के तरफ से वकील के बारे में जानना चाहा तो कांग्रेस की तरफ से कोई वकील वहां नहीं था।
हम्म।
तो एक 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 जो normal procedure supreme court follow करता है कि उसके बाद आप नेक्स्ट हियरिंग की तारीख देते हैं, तो सुप्रीम कोर्ट ने कल यानी बुधवार सुबह साढ़े दस बजे की तारीख दी है कमलनाथ सरकार को नोटिस जारी करते हुए, और इससे संबंधित जितने भी पक्ष हैं सबको नोटिस जारी करते हुए कल साढ़े दस बजे सुनवाई की तारीख दी है।
हम्म। जी।
और अब कल इस पे सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट दोनों पक्षों की बात सुनेगा। पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान की तरफ से जो मुकुल रोहतगी दलील रखेंगे वो, और कमलनाथ सरकार की तरफ से जो भी उनके वकील उस समय पेश होंगे उनकी तरफ से वो दलील रखेंगे।
हम्म।
दोनों पक्षों की बात सुनी जाएगी, फिर सुप्रीम कोर्ट किसी फैसले पे पहुंच सकता है। आमतौर पे कर्नाटक वाले मामले में संदीप, आपको जहां तक पता ही है कि काफी इसमें बवाल हुआ था, मामला सुप्रीम कोर्ट में गया और फिर कैसे फ्लोर टेस्ट का आदेश सुप्रीम कोर्ट ने दिया था।
जी। बिल्कुल। जी, ये, ये जो एक जो अर्जेंसी वाली जो बात कही जा रही थी कि जैसे बीजेपी जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट गई थी और एक अर्जेंसी मैटर में उसकी तरफ से दिखाई गई थी, उसको आज एक नॉर्मल प्रोसीजर को फॉलो करते हुए शायद सुप्रीम कोर्ट ने एड्रेस नहीं किया उस अर्जेंसी को।
नहीं, उस मामले में अर्जेंसी के तहत तो एड्रेस किया। आप देखिए, कोरोना का खौफ है, सुप्रीम कोर्ट में मिनिमम केसेस की हियरिंग हो रही है, तुरंत लिस्टिंग हुई इस केस की सुप्रीम कोर्ट में।
हम्म। हम्म।
और आप देखिए कल का तारीख दी है, कल की तारीख दी है सुप्रीम कोर्ट ने साढ़े दस बजे की, तो हियरिंग तो अर्जेंसी में हुई है, लेकिन जो जो एक नॉर्मल लॉ प्रोसीजर होता है, कानूनी प्रक्रिया होती है, उसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने संबंधित पक्षों को एक नोटिस जारी किया है।
हम्म। हम्म। जी।
क्योंकि अब जब कोई सुनवाई शुरू होती है सुप्रीम कोर्ट में तो संबंधित पक्ष को यह जानकारी तो चाहिए होगी ना कि उसके खिलाफ मामला आया है।
जी। बिल्कुल। हम्म।
तो एक नॉर्मल प्रोसीजर सुप्रीम कोर्ट ने फॉलो किया है। कमलनाथ सरकार को नोटिस दिया है कि आपके खिलाफ ये मामला है, आपके बारे में ये चीजें हैं, आप अपना पक्ष रखें।
हम्म।
तो कल कमलनाथ सरकार की तरफ से कोई वकील इस पे पेश होगा और सरकार की तरफ से अपना पक्ष रखेगा सुप्रीम कोर्ट में।
जी जी। और क्या जो जो बेंगलुरु जो विधायक गए थे, जो 16-22 विधायक जिनकी जो बात कही जा रही है, क्या उनका पक्ष भी सुना जाएगा? क्योंकि सारा मामला आके उन्हीं पे अटक जा रहा है कि उनका रुख क्या होने वाला आने वाले वक्त में।
दो चीजें संदीप, कांग्रेस के बागी विधायकों की तरफ से वरिष्ठ वकील मनिंदर सिंह भी पेश हुए थे, उन्होंने भी अपनी बात कही।
हम्म।
और आपको एक बात याद दिलाऊं कि आज सुबह में बेंगलुरु में कर्नाटक के विधायकों ने पीसी की है और वो ज्योतिरादित्य सिंधिया के पक्ष में बयान दिया, कहा कि सिंधिया जी जहां जाएंगे मैं वहां जाऊंगा।
जी। हम्म।
तो यहाँ तो मामला अभी कम से कम कमलनाथ सरकार के पक्ष में जाता हुआ नहीं दिख रहा है, क्योंकि उन्होंने साफ साफ ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ जाने की बात की है।
हम्म। जी।
इमरती देवी ने तो यहाँ तक कह दिया, जो सिंधिया समर्थक समर्थक हैं में के सबसे ताकतवर विधायक में से शामिल है, मंत्री भी रही हैं कमलनाथ सरकार में, फिलहाल अभी बर्खास्त कर दिया गया है उनको मंत्रिमंडल से, कि सिंधिया अगर कुएं में कूदने के लिए कहेंगे तो मैं कूद जाऊंगी।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल।
तो आप तेवर समझ सकते हैं बागी विधायकों के कि कैसे है वो वो बिल्कुल कमलनाथ सरकार के खिलाफ है। एक और बागी विधायक हैं डंग, उन्होंने हरदीप सिंह डंग, तो उन्होंने कहा कि कमलनाथ सरकार तो मेरी पंद्रह मिनट बात भी नहीं सुनती थी, तो कैसे हम उनके साथ जाएं।
जी। हम्म।
तो तेवर बहुत सख्त हैं,
बिल्कुल।
कमलनाथ सरकार के पक्ष में है नहीं मामला। तो अभी देखना पड़ेगा कि आगे कल की सुनवाई में क्या होता है।
बिल्कुल, तो कांग्रेस जो लगातार ये दावा कर रही है कि देखिए उन तमाम विधायकों को बेंगलुरु में बीजेपी ने बंधक बना के रखा हुआ है, उनकी मर्जी के खिलाफ उनके परिवार के लोग उनसे नहीं मिल पा रहे हैं और तमाम तरह की दलीलें कांग्रेस की तरफ से दी जा रही हैं। लेकिन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस आज उन विधायकों की तरफ से की गई और उसके पहले भी जो वीडियो जारी करके उनकी तरफ से जो बयान जारी किए गए थे वो कांग्रेस के दावों के उलट मालूम पड़ते हैं। लेकिन जैसा कि हमने इस तरह के कई मामलों में देखा है कि जो भी तय होता है वो विधानसभा के पटल पर ही होता है। तो सुप्रीम कोर्ट में कल जब इस मामले की सुनवाई होगी, जब सभी पक्षों को सुप्रीम कोर्ट कल सुनेगा, उसके बाद यह तय होगा कि मध्य प्रदेश का सियासी संकट किस दिशा में जाएगा। इसके पहले आपको बता दें एक दिलचस्प बात जो कल हुई थी, कल फ्लोर टेस्ट होने की बात कही जा रही थी, लेकिन विधानसभा स्पीकर ने कोरोना वायरस का हवाला देते हुए 26 तक उसको टाल दिया था और कहा जा रहा था कि एक तरह से कोरोना के चलते एक एक फौरी राहत कमलनाथ सरकार को मिल गई है। तो ये कुल मिला के अभी तक का डेवलपमेंट मध्य प्रदेश से हमने आपको बताया। आगे इसमें जो भी खबरें इससे जुड़ी हुई आएंगी आप तक हम पहुंचाएंगे। आप लगातार Navbharat Times डॉट कॉम के साथ जुड़े रहें, खबरें पढ़ते रहें और इससे जुड़े वीडियोस भी देखते रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।